नमस्कार, आज अपन एक बहुत ही बड़ा आश्चर्य वाला टॉपिक लेंगे। टॉपिक यह है कि आपने सुना होगा कि यार के गणपति जी का विसर्जन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं गणपति जी का विसर्जन करना चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं कि गणपति जी का विसर्जन नहीं करना चाहिए। अगर उनको अपन वो अपने घर में रिद्धि सिद्धि लेके आते हैं और उनको अगर अपन घर से बाहर निकालेंगे तो अपने घर से रिद्धि सिद्धि बाहर चली जाएगी। और अपने यहाँ पे शुरू से परंपरा आ रही है, अधिकतर लोग गणेश चतुर्थी के दिन गणपति गणपति जी को विराजमान करते हैं अपने घर के अंदर, और फिर अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति जी को पानी के अंदर विसर्जन करने के लिए लेके जाते हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि आखिर क्या भगवान श्री गणेश का विसर्जन किया जाना चाहिए या नहीं, इन इस टॉपिक के ऊपर आज अपन बात करेंगे और फैक्ट जानेंगे कि क्या वाकई में विसर्जन करना उचित है या अनुचित है, इसके बारे में अपन जानेंगे। और यह परंपरा कहां से शुरू हुई वो भी अपन देखेंगे। देखिए आप, गणपति जी का विसर्जन करें या नहीं करें, आपने भी व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम सब पर देखे होंगे, कोई कहते हैं विसर्जन करना चाहिए, कोई कहते हैं नहीं करना चाहिए, सबके अलग अलग तर्क होते हैं। उन्हीं तर्कों पर आज अपन बात करेंगे। सबसे पहले तो देखिए आप, गणेश उत्सव की परंपरा शुरू कहां से हुई। हालांकि गणेश चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश का जन्मदिन पहले भी सत्य सनातन पुरातन से मना मनाया जा रहा है और मनाया जाता है, लेकिन गणेश उत्सव जो मनाने की जो परंपरा कहां से शुरू हुई वो देखिए आप। गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव मनाने की परंपरा महान क्रांतिकारी बाल गंगाधर तिलक जी ने की। ये नोट करना आप, ये एक महान क्रांतिकारी थे, स्वतंत्रता सेनानी थे। ये अंग्रेजों को इस देश से भगाना चाहते थे, तो उससे पहले इन्होंने सोचा कि अपने हिंदुस्तान के लोगों को एकजुट करना होगा, तभी अपन इन अंग्रेजों को अपने देश से भगा पाएंगे। तो इनके दिमाग में विचार आया कि हिंदुस्तान में आस्था के नाम पर लोग इकट्ठा हो सकते हैं। तो इन्होंने सबसे पहले महाराष्ट्र में गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव की शुरुआत की। इससे धीरे धीरे लोगों में जन जागरण आई और लोग धीरे धीरे वाकई में एकत्रित हुए और स्वतंत्रता के लिए लड़ने लगे अंग्रेजों से। इन्होंने तो एक नारा भी दिया था, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार और इसे मैं लेके रहूंगा। तो यह परंपरा गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव महाराष्ट्र में शुरू हुई और फिर धीरे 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 ऑल इंडिया में यह फैलने लगी। दस दिन का उत्सव मनाया जाने लगा और गणपति जी का विसर्जन किया जाने लगा। अब सवाल यह है कि क्या भगवान श्री गणेश का विसर्जन किया जाना चाहिए? मेन टॉपिक, मेन पॉइंट बात यह, तो अगर आप जैसे गूगल पर डालोगे कि गणेश जी का विसर्जन किया जाना चाहिए नहीं किया जाना चाहिए, तो तुरंत आपको कितने आर्टिकल खुल जाएंगे, व्हाट्सएप पर मिल जाएंगे, फेसबुक पर मिल जाएंगे, गूगल क्रोम पर मिल जाएंगे, सभी पर एक ही कहानी आएगी, ये वाली, Mahabharat Ved Vyas. If you don't believe, you can search on WhatsApp, on Google, on Wikipedia, you can search, you find that story. Mahabharat तो आपको पता है कि वेद व्यास जी ने लिखी है। वेद व्यास जी ने महाभारत लिखी तो उनको एक महसूस पड़ी कि यार कि मैं महाभारत अकेला नहीं लिख सकता हूँ, उसके साथ में मुझे महाभारत लिखने के लिए किसी की जरूरत पड़ेगी। तो उन्होंने इसके लिए सबसे बेस्ट और उपयुक्त माना गणेश जी को, गणपति जी को, क्योंकि ये बुद्धि में बहुत तीव्र थे। तो वेद व्यास जी ने इनको चुना महाभारत लिखने के लिए। अब कहानी क्या है देखिए आप, महाभारत वेद व्यास जी ने लिखी, ये तो बिल्कुल सत्य है, ग्रंथों में लिखा हुआ है, वेद पुराण में लिखा हुआ है कि महाभारत वेद व्यास जी ने लिखी है। ये भी सत्य है कि महाभारत वेद व्यास जी ने गणेश जी की सहायता से लिखी, ये भी सत्य है, नोट करना आप। कहते हैं कि दस दिन तक लगातार वेद व्यास जी बोलते रहे और गणेश जी महाभारत लिखते रहे लिखते रहे। इसके बीच में एक ये भी था कि जब लिखते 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 एक बार गणेश जी कलम टूट जाती है, तो गणेश जी का प्रण होता है कि मैं बिना रुके हुए महाभारत लिखूंगा। तो उन्होंने एक बार कलम टूट गई लेकिन फिर भी वो रुके नहीं, अपना एक दांत तोड़कर उसको डुबोकर, स्याही में डुबोकर लिखते रहे। तभी उनका एक नाम पड़ा एक दंत, भगवान एक दंत भी कहते हैं गणेश जी को। दस दिन तक वो लगातार लिखते रहे। फिर कहते हैं कि उनका शरीर का तापमान गर्म हो गया, शरीर के तापमान गर्म हो गया। दस दिन बाद जब महाभारत लिखी तो फिर उनके शरीर के तापमान को ठंडा करने के लिए उनको नदी में स्नान करवाया गया। किनको? गणेश जी को। और जिस दिन स्नान कराया गया उस दिन अनंत चतुर्दशी थी। ये देखिए आप, अब नोट करने वाली बात ये देखिए, कहानी यहीं पे खत्म होती है, आगे नहीं बढ़ती। आपने भारतीय परंपरा में कहानी यही खत्म हो रही, लेकिन इसके आगे की कहानी मैं बताऊंगा आपको। देखिए आप, ठीक है, दस दिन तक उनको रेगुलर वो महाभारत लिखते हैं, उनका शरीर का तापमान गर्म हो जाता है, तो उनको नदी में स्नान करवाया जाता है। उस दिन अनंत चतुर्दशी होती है।
लेकिन इसके के आगे की कहानी आपको पता नहीं है। वेद व्यास जी ने जब गणेश जी को स्नान करवाया नदी में, तो क्या उन्होंने गणेश जी को नदी में ही छोड़ दिया? क्या उनका विसर्जन उस वक्त नदी में ही कर दिया था? क्या गणपति जी बाहर नहीं निकले थे? यह कहानी आपको व्हाट्सएप, फेसबुक और गूगल पर नहीं मिलेगी और विकिपीडिया पर नहीं मिलेगी, जो आज दिन तक हमको गलत पढ़ाया जा रहा है, गलत सुनाया जा रहा है, गलत समझाया जा रहा है। जब वो स्नान करके वापस नदी से बाहर आते हैं गणेश जी, तो वेद व्यास जी उनको फल, फूल और मिठाई देते हैं उनको, क्योंकि दस दिन तक वो बिना रुके और बिना खाए पिए महाभारत लिखते हैं। तो उनके जब वो नदी में स्नान करके बाहर आते हैं तो उनको फूल, मिठाई, फल और जल दिया जाता है गणेश जी को, और वो आराम से भोजन करते हैं और आराम से तृप्त होते हैं। तो आप मुझे इसमें बताइए कि क्या महर्षि वेद व्यास जब गणपति को स्नान कराने नदी में ले जाते तो क्या नदी में ही छोड़ देते हैं? No, never. नदी से वापस वो बाहर निकालते हैं और उनकी उनको वो खाना खिलाते हैं, उनकी पूजा करते हैं और उनको फल, फूल और जल अर्पित करते हैं। और अपन क्या करते हैं? गणपति को अपने घर में बिठाते हैं, दस दिन तक अच्छी पूजा करते हैं, अच्छी मतलब आरती करते हैं और उनका खूब आओ भाव सत्कार करते हैं, खूब दस दिन तक खूब करते हैं। और फिर क्या करते हैं? दस दिन बाद ले जाकर उनको नदी में विसर्जन कर देते हैं। ये गलत है विसर्जन करना। आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं, इसका फैक्ट जान लीजिए। अगर कहीं पे भी वेद पुराण ग्रंथ में अगर कहीं लिखा हुआ है कि अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश जी का विसर्जन करना चाहिए, तो आप मुझे बताना, अगर कहीं लिखा हुआ हो तो अपने ग्रंथों में, अपने वेद में, अपने पुराण में कहीं पर भी नहीं लिखा है। गलत परंपरा चल रही है अपने हिंदू समाज में, बहुत सारी गलत परंपरा चल रही है भगवान को बदनाम करने की। इस गलत परंपरा को बंद करें। गणपति जी का कभी भी विसर्जन मत करना। वो तो रिद्धि सिद्धि के देवता हैं। क्या एक बात बताना, क्या आपके घर में गणपति की मूर्ति विराजमान नहीं रहती? हमेशा के लिए रहती है, आप उनकी भी पूजा करते हो, लेकिन जब आप दस दिन तक विशेष पूजा करते हो और फिर उनको नदी में विसर्जित करके आते हो, क्यों? महर्षि वेद व्यास ने तो ऐसा नहीं किया था, उन्होंने तो सिर्फ नदी में स्नान करवाया था। लेकिन आप क्या कर रहे हो? आप तो उनसे और उल्टा चल रहे हो। आप आप, आप तो आगे उनको जाकर नदी में ही विसर्जित करके आ रहे हो। महर्षि वेद व्यास ने ऐसा नहीं किया था। और सारी कहानी आप इंटरनेट पे पढ़ोगे ना तो यही आएगी।
लेकिन उसमें कहीं यह नहीं कहा था कि, ध्यान रखना आप, मैं कह रहा हूं ये वीडियो देखने के बाद आप सर्च करना, इस कहानी में कहीं यह नहीं आएगा कि महर्षि वेद व्यास ने स्नान स्नान करवा कर भगवान श्री गणेश को वहीं छोड़ दिया। ऐसा उस कहानी में कहीं नहीं आएगा। ऐसा उस कहानी में सिर्फ यह आएगा कि महर्षि वेद व्यास ने उस दिन उनको स्नान करवाया था नदी में, बस। और आप क्या कर रहे हो, वहीं पर नदी पे ही भगवान को छोड़ के आ रहे हो। ऐसा कभी मत करना। धर्म के नाम पर गलत परंपरा शुरू मत करना। गणपति का विसर्जन कभी नहीं होता है, नोट करना। और अगर आपके पास कोई नॉलेज हो, जानकारी हो, अगर वेद पुराण में कहीं लिखा हुआ हो तो मुझे व्हाट्सएप करना। मेरे नंबर मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं, मुझे कॉल करके जरूर बताना अगर मैं मेरा वीडियो अगर आपको गलत लगे तो।